गुड मॉर्निंग आप सभी का स्वागत है सोने रखा प्राइवेट आई टी आई के यूटूब चैनल में आज के इस क्लास में लोग बेसिक ओफ एलेक्टिसिटी चैप्टर से रेजिस्टेंस क्या होता है एवं लोफ रेजिस्टेंस के बारे में बात करेंगे सबसे पहले हम लोग बात करते हैं रेजिस्टेंस परदात का वो स्वभाविक गुन जिसके कारण वो स्वेम में से होने बाले बिद्दु धाराव परभाव का बिरोध करते हैं परतिरोध कहलाता अर्थात अगर किसी परदात में रेजिस्टेंस कम है तो ये कम करेंड को ब्लॉक करेगा इसके अलावा अगर किसी परदात का रेजिस्टेंस बहुत जादा है तो ये जादा मात्राम लेक्टिक करेंड को ब्लॉक करेगा एक वेस्ट कंडेक्टर में रेजिस्टेंस का मान कम होना चाहिए ताकि ये आसानी सेलेक्टिक करेंड को एक दिशा से दूसरे दिशा की तरफ फ्लो कर सके बेसिकली ये जो रेजिस्टेंस है इससे हम लोग केपिटल आर दोरा दरसाते हैं एभंग इसका मात्रक ओम होता है इस रेजिस्टेंस को मापने के लिए एक स्पेसल मीटर का परियोग करते हैं जिससे हम लोग ओम मीटर कहते हैं ओम मीटर के दोरा हम लोग अलग अलग भेलू के रेजिस्टेंस को माप सकते हैं जैसे अगर रेजिस्टेंस का मान कम है तो इसे हम लोग ओम के दोरा मापते हैं अगर रेजिस्टेंस का मान ज्यादा है तो इसे हम लोग किलो ओम से मापते हैं अगर रेजिस्टेंस का भी बहुत ज़्यादा है तो से हम लोग मेगा ओम से ही मापते हैं market में अलग-अलग परकार के resistance उपलद है जैसे कि ये आपको half watt में मिल जाएगा quarter watt में मिल जाएगा one watt में मिल जाएगा two watt में मिल जाएगा four watt में मिल जाएगा इस तरह से resistance का wattage rating बढ़ते जाता है वो परदात जो परती रोध का गून परदिशित करता है परती रोधक अरथात register कहलाता है एक resistance दो अलग परकार के category में बाटा गिया है पहला fixed register मतलब जिसका मान बिलकुल fixed है मतलब इस resistance के मान को हम लोग बदल नहीं सकते हैं एक किलोओम का resistance है manufacturing के समय तो यह बाद में भी एक किलोओम का ही रहेगा इसे कहते हम लोग fixed resistance और दूसरा variable resistance जिसका मान हम लोग अपने मुताविक्त बदल सकते हैं जिस परकार का requirement होगा उस परकार से हम लोग resistance के मान को आसानी से बढ़ा सकते हैं गटा भी सकते हैं एक diagram के हिसाब से मैं आपको समझाओंगा resistance actual में क्या होता है इस diagram में मैंने एक battery का साहेता लिया एक wire का साहेता लिया एक resistance का साहेता लिया इभांग एक bulb का साहेता लिया जैसे ही मैं circuit में बैटरी को connect कर देता हूँ और हम पढ़े हैं ये resistance electric current का बिरोध करता रथा जब हम लोग इस circuit में एक resistance को जोडेंगे तो यह कम मात्रमलिक्टिक करेंड का विरोध करेगा जिसके फल्सवरूप बल्ब में एक सर्टेन एमाउंड का ग्लो देखने को मिलेगा मतलब बल्ब हम लोग का रोसनी देगा बट जैसे हम लोग नंबर ओफ रेजिस्टेंट सीरीज में कनेक्ट कर देंगे तो करेंट धिरे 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 बलॉक होते जाएगा और एक ऐसा समय आ जाएगा जब बल्ब बिल्कुल डीम रोसनी देगा तो इस एक्सपरिमेंट में हम लोग ये देखें अगर किसे सरकीट में रेजिस्टेंस का मान कम है तब ये कम मात्रम लेक्टिक करेंड का बिरोध कर रहा है बट जैसे ही सर्कीट में रिजिस्टेंस का मायन बढ़ जाता है ये ज़्यादा मात्रम लेक्टिक करेंट का बिरोध करता है जिसके फल्सुरूप ये बल्व है ये बिल्कुल डीम जलता है आप इस दोनों फिगर सेलेक्टिक करेंट को बहतर डंग से समझ सकते हैं यहाँ पर मैं आपको और एक डायग्राम दिखा रहा हूँ यहाँ पर मैंने दो अलग अलग परकार के पाइप का परियोग क्या गया है आप समझे कि इस पाइप में जब हम लोग वाटर फ्लो करते है तब क्या होगा पहला केस पाइप में किसी परकार का रेजिस्टेंस नहीं है मतलब जो वाटर यह आसानी से फ्लो हो रहा है जब हम लोग पाइब को सर्टेन एमाउंट में कहीं बीच में पकड़ के दबा देते हैं तो क्या होती होती यहां से जो water flow हो रहा था पहले के मुखाबले कम हो रहा तो इसे इस परकार समझ सकते हैं पहले pipe का resistance बहुत कम था जिसके लिए आसानी से pipe में water का flow हो जारा और दूस दूसरा केस, ज़ हम लोग pipe को प्रेस कर रहें, तो कहीं ने कहीं pipe में blockage हो रहा है, जिससे की water एक जगा से दूसरे जगा flow नहीं हो पा रहा है, इसी blockage को हम लोग in term of electricity में पढ़ते हैं, हम लोग परती रोद। अभी हम लोग बात करते हैं लो ओफ रिजिस्टेंस लो ओफ रिजिस्टेंस के अंतरगत हम लोग मुख्यत दोन यम को अच्छे ढंग से बढ़ते हैं पहला नियम लो ओफ रिजिस्टेंस का ये कहता है किसी चालक का परतिरोद उसके लंबाई के किसी चालक का परतिरोद उसके लंबाई के डारेक्टली प्रपोसनल होता है यहां पर डारेक्टली प्रपोसनल का मतलब है अगर चालक का लंबाई बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस भी बढ़ेगा अगर चालक का लंबाई घटेगा तो रेजिस्टेंस भी घटेगा डारेक्ट प्रोपोशनल का मतलब ही होता है एक बेलू के मान के बढ़ने से दूसरे बेलू के मान भी बढ़ जाएगा पहले बेलू के मान घटने से दूसरे बेलू का मान भी घट जाएगा अभी मैं आपको एक ग्राफ के हिसाब से समझाता हूं कि लो अफ रेजिस्टेंस का पहला निय स्टार्टिंग होके बिल्कुल स्टेट लाइन को फ्लो कर या कुछ इस परकार से जब चालक की लंबाई बढ़ेगा तो परतिरोद भी बढ़ेगा एही था low of resistance का पहला नियम दूसरा नियम low of resistance का यह करता है अगर किसी चालक का परतिरोद उसके area of cross section पर निर्वर करता है तब resistance और area of cross section एक दूसरे के inversely proportional होता है मतलब अगर area of cross section का मान बढ़ेगा तब resistance का मान घटेगा मतलब simple मैं आप इसको इस परकार समझे ये दो value में से किसी एक कमान जब बढ़ेगा दूसरे कमान ऑटोमेटिक घटेगा इसे हम लोग graph में कुछ इस परकार से दर्शाते हैं x-axis में area of cross section y-axis में परतिरोद को दर्शाते हैं ये graph कुछ इस परकार से बनता है एक के बढ़ने से दूसरा घटेगा और अंत में जब हम लोग equation 1 और equation 2 को combine रूप से लिखते हैं तो इसे हम लोग law of resistance का तीसरा नियम भी कह सकते हैं जो इस परकार है किसी चालक का परतिरोद उसके परदात के किस्म अर्थात परदात के resistivity पर निर्वर करता है इसे हम लोग कुछ इस परकार से लिख सकते हैं हम लोग resistance के पहले नियम से ये देखें जो आर है ये directly proportional है लेंद के एभं second नियम से ये देखें resistance inversely proportional a के मतलब हम लोग लिख सकते हैं आर directly proportional l और आर inversely proportional a तो इसे हम लोग कुछ इस परकार से समीकरन में दर्जा आते हैं जब proportional का sign हटता तो यहाँ पे एक constant aid होता तो r is equal to rho गुणा l बटा a ये basically rho को ही हम लोग resistivity कहते हैं ये law of resistance का सबसे आखरी वाला equation है r is equal to rho गुणा l बटा a इस equation में हम लोग capital R को परतिरोध कहते हैं एबन इसको मापते हैं ओम के दोरा इसमें rho को हम लोग चालक का परतिरोधकता जिसे resistivity कहते हैं इसे हम लोग मापते हैं ohm centimeter में l जो की चालक की लंबाई है इसे हम लोग मापते हैं centimeter में और a जो area of cross section इसे हम लोग capital small a दोरा दर्सा आते हैं जिसको हम लोग centimeter square से मापते हैं तो आज की class में हम लोग पढ़ें resistance क्या होता है एबन लोग of resistance क्या होता है